तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा बारह हिंदी नैतिक शिक्षा हरियाणा बोर्ड की किताब है आपकी और इसका पाठ नंबर चौदह के अभ्यास के प्रश्न उत्तर आज इस वीडियो में होने वाले हैं। पाठ का नाम है करतार सिंह सराबा। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। लेकिन हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ आपको इस कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन जो है लिखा हुआ भी मिल जाएगा और वीडियोस की फॉर्म में भी मिल जाएगा। तो प्ले लिस्ट का लिंक और वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट कर लेना। अब शुरू करते हैं Question Answer को। पहला जो टॉपिक आता है वो है हमारा ज्ञानात्मक प्रश्न। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन मेरे पर्सपेक्टिव से रहेगा कि भैया एग्जाम में आ सकता है, सो उन क्वेश्चन को मैं बता दूंगा कि हाँ उनको थोड़ा अच्छे से याद कर लेना आप। चलो अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। पहला प्रश्न है, भारत भूमि पर जन्मे क्रांतिकारियों की क्या विशेषता है? उत्तर है यहाँ पे, भारत भूमि पर ऐसे ऐसे वीरों ने जन्म लिया है जिन्होंने अपने शौर्य और पराक्रम से न केवल भारत भू को अपितु पूरी मानव जाति को गौरवान्वित किया है। यही तो उनकी विशेषता है। और क्या विशेषता होगी भाई, मतलब उन्होंने अदम्य साहस और पराक्रम उन्होंने दिखाया देश की आज़ादी के लिए, तो यही वो विशेषता है उनकी। अगला प्रश्न है, करतार सिंह का जन्म कब और कहाँ हुआ था? देखो मैंने पिछली कुछ वीडियोस में पता नहीं कौन से चैप्टर में आया था, बट मैंने बताया था कि जिसमें ये पूछा जाए ना कि किसी व्यक्ति का जन्म कब और कहाँ हुआ था, वो वाले क्वेश्चन जरूर से करने हैं। सो ये वाला भी इंपॉर्टेंट है, कर लेना, ठीक है। करतार सिंह सराबा का जन्म सन अठारह सौ छियानवे को जिला लुधियाना के सराबा नामक गांव में हुआ था। अगला प्रश्न है, करतार सिंह ने उच्च शिक्षा कहाँ से प्राप्त करी थी? तो करतार सिंह ने जो उच्च शिक्षा है वो प्राप्त करी थी लुधियाना के खालसा हाई स्कूल से। अगला प्रश्न है, करतार सिंह के विद्रोही जीवन की शुरुआत कहाँ से हुई? तो वो कहाँ से हुई थी? सन फ्रांसिस्को से। जब बात हुई थी ना वहाँ पे अमेरिका में लोग उनको जो है डैम कुछ करके बुलाते थे, तो उस वजह से जो है वो बाद में जो है क्रांतिकारी में बन विद्रोही बन गए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, करतार सिंह ने अमेरिका में कौन सा समाचार पत्र निकाला? क्या नाम था उसका? गदर। गदर मचा देंगे पूरा। ये वाला भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये याद रखना, ये नाम जरूर याद रखना, इसका अखबार समाचार पत्र का पूछ लेते हैं कई बार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, भावात्मक प्रश्न। यहाँ पे भावनाएं पूछी जाएंगी। पहला प्रश्न है, करतार सिंह को जब गिरफ्तार किया गया तो उनकी मनोदशा कैसी थी? जब उन्हें गिरफ्तार किया गया तो वह बहुत अधिक खुश थे। वह प्राय कहा भी करते थे, साहस से मर जाने पर मुझे बागी का खिताब दे देना। तो देखो ये क्वेश्चन जो है ना, चाहो तो अगर आपको याद नहीं हो इतना बड़ा, आपको लोगे भैया ये लाइन को याद करेगा, तो हमने तो सिंपल ये पूछा गया कि उनकी मनोदशा कैसी थी, तो आप ये कह सकते हो यहाँ तक लिख के कि जब गिरफ्तार किया गया तो वे बहुत खुश थे, बस इतना सा कह दो, ठीक है, इतना सा भी काफी रहेगा। अगर मन करे तो भैया ये भी लिख देना, ठीक है, ना मन करे तो यहाँ पे इतना भी है, एग्जाम में आने के बहुत कम चांसेस है वैसे भी इसके। अगले प्रश्न पे देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, जब करतार सिंह पर मुकदमा चला तो उनके क्या बयान थे, उन्होंने क्या बात कही थी? ये ऐसे बयान वगैरह नहीं पूछे जाते एग्जाम में, बहुत रेयरली ही पूछे जाएंगे।
तो यहाँ पे क्योंकि बयान में क्या होता है एक्चुअली बयान जो होते हैं ना वो एज इट इज़ जैसे उसने बोला है वैसे के वैसे लिखने रहते हैं, तो वो दिक्कत रहती है, तो वो आप लोग लिख नहीं सकते, तो इसलिए नहीं पूछते एग्जाम्स में वो। तो देखते हैं इसमें क्या जब मुकदमा चला तो उन्होंने क्या बयान दिए थे। अपने बयान में करतार सिंह ने कहा, देखो ऐसे कोमे लगाते हैं जब बयान देते हो, एग्जैक्ट बात कहनी होती है ना। तो मैंने आज़ादी के लिए भारत में विप्लव करने का षड्यंत्र रचा था, जो कि एक साथी के विश्वासघात के कारण सफल न हो सका। अपने कार्य के लिए मैं फांसी के ही दंड का वरुण करूंगा, ताकि मैं शीघ्र ही पुनः जन्म लेकर भारत के स्वतंत्रता संग्राम के लिए तैयार हो जाऊं। जब तक भारत स्वतंत्र न हो जाए तब तक बार बार जन्म धारण कर फांसी पर लटकता रहूं, यही अभिलाषा है। और यदि पुनर्जन्म में स्त्री बना तो मैं तो भी विद्रोही पुत्रों को जन्म दूंगा। तो ये था उनका एग्जैक्ट बयान जो उन्होंने दिया था, ठीक है। तो ये थे आपके इस चैप्टर से टोटल Question Answer. इनमें से जो क्वेश्चंस एग्जाम में आने के चांसेस थे वो मैंने बता भी दिए कि हाँ इनको कर लेना, जो बताया ना वो एटलीस्ट कर लिया करो आप, ठीक है। तो उनमें से चांसेस बहुत हाई रहते हैं। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, कंप्लीट कर खत्म करते हैं वीडियो को। मैं कवर करने वाला हूं क्लास वन से ट्वेल्थ तक, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाला है। तो सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी वंटी दबा लेना, और हाँ साइट पे जरूर विजिट कर लेना। तुम विजिट नहीं करते साइट पे, C C L chapter dot com Google पे सर्च भी कर सकते हो, वहाँ पे आपको हरियाणा बोर्ड का काफ़ी सारा कंटेंट मिल जाएगा। इसके अलावा जो हिंदी की दूसरी किताबें आपकी, उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एम सी क्यूज, काफ़ी सारी चीज़ें अवेलेबल हैं वेबसाइट पर। और साथ में क्वेश्चन पेपर जो हरियाणा बोर्ड के हैं पिछले सालों के, प्रीवियस ईयर, कई सारे बहुत सारे क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे आपको ऑलमोस्ट सब जो सब्जेक्ट अवेलेबल हैं उनके। सो चेकआउट कर लेना वेबसाइट को भी। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।